Hello everyone, welcome back to my YouTube channel GeographicALLY. आज की डेट है एट्थ ऑफ मार्च और आज बहुत ही प्रोमिनेंट ज्योग्राफर और बहुत ही celebrated geographer Sir Laurence Dudley Stamp या LD Stamp का बर्थडे है। इस वीडियो से हम लोग LD Stamp के बारे में जानेंगे, उनकी क्या Contributions थे, उनकी क्या लाइफ थी और साथ ही साथ उनके कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स को भी डिस्कस करेंगे। इस पूरे वीडियो लेक्चर का आपको पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और उस चैनल में मैं बहुत सारे ज्योग्राफी से related videos, content, websites, articles, ये सब उसमें डेली बेसिस पे अपडेट किया करता हूँ, जो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होंगे। और अगर आप मेरे से सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो मेरे Instagram में Facebook अकाउंट को फॉलो कर लीजिए, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। So let's start with the main content. तो Sir Laurence Dudley Stamp 9 March 1898 को बॉर्न हुए थे लंदन में और ये ट्वेंटियथ सेंचुरी के one of the best British geographers में से थे, जो कि इंटरनेशनली एक्लेम्ड थे। इनकी एजुकेशन, ग्रेजुएशन जो है वो किंग्स कॉलेज लंदन में हुई और इन्होंने जियोलॉजी और ज्योग्राफी दोनों में स्पेशलाइजेशन हासिल की थी, दोनों को ही प्रॉपरली पढ़ा था। जो LD Stamp थे उन्होंने ज्योग्राफी और जियोलॉजी में तो अपने Contributions दिए ही दिए, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने अपने नेशन को भी बहुत सर्व किया था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और सेकेंड वर्ल्ड वॉर में उन्होंने बहुत सारी सर्विसेज दी थी अपने कंट्री को, और जो इंटर वॉर पीरियड था उसमें भी उन्होंने काफ़ी सर्विसेज दी थी, और जिसकी वजह से इनकी Contributions की वजह से जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उन्होंने इनको सर की डिग्री प्रोवाइड की थी, सर की डिग्री से सम्मानित किया था। सर की डिग्री से सम्मानित होना एक बहुत ही बड़ी बात होती थी उस टाइम, ओके। और उन्होंने साथ ही साथ India, Sri Lanka, Myanmar, South East Asia, Africa, इन सब के काफ़ी रिसर्च टूर्स किए थे अपने स्टडी एरिया में। Then he worked as a professor of geography at Rangoon University. 1923 से 1926 के बीच में ये रंगून यूनिवर्सिटी में ज्योग्राफी के प्रोफेसर थे। क्यों रंगून यूनिवर्सिटी में थे? Because उस टाइम ये जितना भी म्यांमार, बांग्लादेश और इंडिया का पोर्शन था, ये सब ज़्यादातर ब्रिटिशर्स की कॉलोनी थी, ओके। और ये बाय बर्थ ब्रिटिशर थे, इसलिए इनका अपॉइंटमेंट यहाँ पर किया गया था। उसके बाद 1926 के बाद इन्होंने लंदन यूनिवर्सिटी में एज अ प्रोफेसर की जॉब की और ये 1965 तक ये लंदन यूनिवर्सिटी के ज्योग्राफी के प्रोफेसर बने रहे थे। So now we'll discuss about the contributions of Sir LD Stamp. उन्होंने उनके इतना ज़्यादा वर्क था, उनकी इतनी अच्छी पर्सनालिटी थी कि उनको बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जैसे Clark University, Edinburgh University, Stockholm University, Warsaw University, इन सब यूनिवर्सिटीज़ ने LD Stamp को जो है डॉक्टरेट की डिग्री दी इन ऑनर, जिसको ऑनर, ऑनररी डॉक्टरेट डिग्री बोलते हैं। साथ ही साथ 1942 से 1955 के बीच में LD Stamp ने चीफ काउंसलर की तरह काम किया, कहाँ पर? Agriculture and fishery ministry of British government में।
ओके, और सबसे इम्पोर्टेंट कंट्रीब्यूशन था इनका जो ब्रिटिश हिस्ट्री में था और आज भी माना जाता है, वो है इन्होंने ब्रिटिश का फर्स्ट लैंड यूज़ या लैंड यूटिलाइजेशन सर्वे 1930s में करवाया था। पूरे ब्रिटिश का लैंड यूज़ या लैंड यूटिलाइजेशन सर्वे कराना एक आसान बात नहीं थी। तो उन्होंने क्या उपाय निकाला था कि जो स्कूल के बच्चे थे, स्कूल के चिल्ड्रन को उन्होंने एम्प्लॉय किया था और उन्होंने लैंड यूज़ के मैप बनवाए थे स्कूल के बच्चों से, ठीक है। और कहाँ के मैप्स? जो बच्चे थे अपने होम डिस्ट्रिक्ट के, जैसे जो बच्चा जिस डिस्ट्रिक्ट का है उस डिस्ट्रिक्ट के लैंड यूज़ मैप्स बनवाए थे किस स्केल पे, one by twenty five hundred की स्केल पर। और क्योंकि वो बच्चे थे तो बच्चे किसकी सुपरविजन में थे? बच्चे जो थे वो स्कूल और यूनिवर्सिटी के जो टीचर्स थे उनके सुपरविजन में आकर के उन्होंने अपने होम डिस्ट्रिक्ट के one is to twenty five hundred की स्केल पर लैंड यूज़ के मैप्स बनाए थे। और इस कैंपेन को कंडक्ट कराने के लिए लगभग twenty two thousand school children को एम्प्लॉयमेंट मिला था, उनको ये काम करने को दिया गया था। लैंड यूटिलाइजेशन सर्वे करने के बाद उन्होंने LD Stamp ने जो लैंड यूज़ मैप्स बनाए ब्रिटेन के, तो उसका स्केल क्या रखा, six inches to per mile, per one mile, ठीक है। आर एफ में अगर बोले तो one is to one zero five six zero. तो जब डुडली स्टैम्प ने लैंड यूटिलाइजेशन सर्वे कराया ब्रिटेन का, तब जो है ब्रिटेन की रीजनल ज्योग्राफी बहुत ही प्रोमिनेंट हो गई, बहुत ही उसको एकदम स्टिमुलस मिल गया, जिसकी वजह से ऑफिशियल एग्रीकल्चरल रीजन्स को डेलिमिनेट किया गया ब्रिटिश के, और गवर्नमेंट ने एग्रीकल्चरल रीजनलाइजेशन को स्टार्ट किया by using the land use map से लैंड यूज सर्वे जो कि LD Stamp ने कंडक्ट करवाए थे। तो ये इनका एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है और सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है इनका यही कंट्रीब्यूशन है। उसके बाद स्टैम्प का जो लैंड यूटिलाइजेशन था नाइनटीन थर्टीज़ में जो उन्होंने किया था, और जो वर्ल्ड वॉर के बाद, जो पोस्ट वर्ल्ड वॉर के बाद जो लैंड यूज़ प्लानिंग में उन्होंने कंट्रीब्यूशन किया, ठीक है, तो ये एक बहुत ही लिबरल कंट्रीब्यूशन माना जाता है बाय किस, बाय किसी भी जोग्राफर के द्वारा। एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है liberal contribution by a geographer. और उन्होंने अपनी जो ये सर्वे किया था उसको किस बुक में बनाया, किस बुक में लिखा, Britain its use and misuse in 1947 में जो पब्लिश की गई थी। LD Stamp को आईजीयू यानी कि इंटरनेशनल ज्योग्राफिकल यूनियन का कमीशन बनाया गया ऑन लैंड यूज़, ठीक है। और स्टैम्प के एफर्ट्स के द्वारा जो वर्ल्ड लैंड यूज़ सर्वे है उसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ लिस्बन में 1949 में, जो कि इंटरनेशनल ज्योग्राफिकल कांग्रेस के द्वारा किया गया था। और ये जो इंटरनेशनल, ये जो वर्ल्ड लैंड यूज़ सर्वे है जिसको आईजीयू ने स्टैब्लिश करवाया था, ये जो जितना भी लैंड यूज़ प्लानिंग है ये एक इंटरनेशनल कमीशन बनाया गया जो ये जितना भी लैंड यूज़ प्लानिंग का वर्क है उसको सुपरवाइज करता है। और जो लैंड यूज़ सिस्टम जो LD Stamp ने डिवाइस किया था ब्रिटेन में, वो बहुत ही ग्रेट कंट्रीब्यूशन माना जाता है और बहुत सी कंट्रीज़ ने बाद में इसी प्लान को, इसी मेथड को अडॉप्ट किया और अपनी कंट्रीज़ का जो लैंड यूज़ प्लानिंग है, लैंड यूज़ सर्वे है, उसको कंडक्ट करवाया।
साथ ही साथ LD Stamp ने बहुत सारे contributions अप्लाइड ज्योग्राफी और मेडिकल ज्योग्राफी में भी किए थे। उन्होंने जो अपने भी contributions किए, उन्होंने बहुत सारी बुक्स लिखी, बहुत सारी फेमस बुक्स उन्होंने पेन डाउन की। इसमें से मतलब पचास से ज़्यादा बुक्स उन्होंने लिखी थी अपने पूरे लाइफ में। उसमें से कुछ प्रोमिनेंट बुक्स हैं वो इसमें मैंने लिख दी हैं, जैसे glossary of geographical terms, Asia India Burma, geography of each continent of the world, general geography, handbook of commercial geography, land for tomorrow, the underdeveloped world, applied geography, Africa, Asia, dictionary of geography. और जब वो रंगून यूनिवर्सिटी में थे तब उन्होंने इंडिया के जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है वहाँ पर भी काफ़ी लैंड यूज़ पर काम किया था, वहाँ का भी सर्वे वगैरह किया था। सो, कुल मिला के अगर ये देखा जाए तो Sir Laurence Dudley Stamp का बहुत ही मेजर कंट्रीब्यूशन है। उन्होंने एकदम ब्रेक थ्रू दिया था लैंड यूज़ प्लानिंग और लैंड यूज़ मैप्स बनाने के लिए, जो कि आज के सिनेरियो में देखें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बिकॉज आज तो फिलहाल सारा काम remote sensing, G I S, satellite images, aerial photography, इन सबसे होता है। लेकिन नाइनटीन थर्टीज़ के टाइम जब ये टेक्नोलॉजी इतनी डेवलप नहीं हुई थी और मैं तो कहूँगा आई नहीं थी, तब के टाइम पे उन्होंने कैसे मतलब बच्चों को इकट्ठा किया, यूनिटी आई और पूरे मतलब पूरे ब्रिटेन का उन्होंने लैंड यूज़ मैप बनाया। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है जो कि उन्होंने ज्योग्राफी की फील्ड में दिया है। Okay, so a small tribute to him on his birthday in form of this short video. Video की पीडीएफ के लिए अपने Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching and Jai Hind.